जैन साथियो साथियो बेरी वेरी गुड मौनिंग एंड वेलकम बैक अगर मैं चैनल अनिल अर्मिरेटर ब्लोग्स तो दोस्तो आज फिर आप के लिए में बहुत ही इंपोर्टन और बहुत ही महत्तरपुन जानकर लेकर आगया हूं दोस्तो जो मेरे युवा भाई हैं जो सि ज़्यादा हाड़ वर्क से आपको कहा है बहुत ज़्यादा महनत करने की जूरुत है दोस्तो अगर आप महनत नहीं करेंगे तो आपको अपनी लाइफ में सक्सेस नहीं मिलेगी दोस्तो इसलिए महनत बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और मेहनत के साथ-साथ आपको स्मार् दोस्तो और अगर चैनल पर नहीं नहीं हो तो बेल नोटिफेक्शन बटन को दुबाना ना भूले ताके मेरी हर एक वीडियो की नोटिफेकेशन आप तक पहुंच सके दोस्तो और आसा करता हूँ आप जदा जदा लोगों के साथ इस जानकारी को सेयर करें दोस्तो दोस्तो आज हम जो बात करने वाले हैं वो है आर्मी मेडिकल भरती की तियारी आप कैसे करें दोस्तों आज मैं उसके बारे में आप लोगों से कुछ डिसकस करना चाहूंगा और आप लोगों को बताना चाहूंगा दोस्तों कि आपको आर्मी मेडिकल की तियारी कैसी करनी है दोस्तों जब आपका जो फिजिकल है हो जाता है देन उसके बाद कि आपका मेडिकल की बारी आती है दोस्तों तो मेडिकल जब सारे प्रिक्शन आपके पूरे हो जाते हैं दोस्तों तो आपको मेडिकल के लिए क्या है बुलाया जाता है दोस्तों लेकिन इसके लिए क्या है आपको कुछ समय दे दिया जाता है यदि आप मेडिकल में निकल जाएं तो आर्मी में आपका स्लेक्शन पक्का है दोस्तो एक मेडिकल ही ऐसी चीज है जहां पर आपको च्छांट दिया जाता दोस्तो इसलिए आपको वो गलती ऐसी नहीं दोरानी है दोस्तो कि आप मेडिकल में च्छंट जाए दोस्तो क्यूंकि अगर आप मेडिकल में छट जा तो कैसा मैसूस होगा यह हर कोई अपने जो जवान है एक जो यंगर यंगेस्टर है वो यह जानता है कि अगर मैं एक मेडिकल में पहुंच जाता हूं वहां से छट जाता हूं तो कितना उसके दुख लगता है दोस्तों तो इसी चीज को लिए हमने पहले से ही क्या प्रिप्रेशन करके रखनी है दोस्तों तो दोस्तों यदि आप अगर मेडिकल से बाहर हो जाते हैं तो भी आपको जितने जितना परियास कर रहे हैं या अभी तक जितने भी आपने परियास किये थे वो विफल हो जाएंगे दोस्तों कि अगर आप जि तो आपकी मेहनत पूरी के बिफल हो जाएगी दोस्तों इसलिए क्या है आपको अपने क्या है स्वास्थे का ध्यान रखना होगा और जो में चीजें आपको important चीजें बता रहा हूं दोस्तों उसका आपको जुरूर ध्यान रखना है दोस्तों सबसे पहले खान पीन का से दूर रखना है दोस्तों और हलका खाना खाना है दोस्तों जब भी आपका medical का time नजदीक आ रहा हो दोस्तों तो उस time आपको खुद को fit रखना है दोस्तों जब आप अमना medical test कराने जाएं तो आपको आपका सरीर जो है वो fit दिखाना होगा दोस्तों यदि हम सरीर को fit नह दिमाग पर जाएगा और आपकी जो चबी है जो है वो सही नहीं बनेगी दोस्तों और आप अपने जो है बाल कटवा कर नाखुन काट कर दाड़ी बनाकर ही जाएं दोस्तों और साथ ही आप अपने कान की सफाई भी करवाएं इसके लिए आप डॉक्टर के पास जा सकते हैं और इसके लिए आपको खास साबधानी बरतनी होगी दोस्तों अगर जानकरी अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को लाइक कर दें सेर कर दें और चैनल पर नहीं हो तो बेल नोटिफिकिक्षिन आइकन को दुबाना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके और दोस्तों ज्यादा ज्यादा लोग साथ जो जानकारी को शेयर करें ताकि और भी यंगेस्टन जो हैं जो युवा हैं भरती होना चाहते हैं जो मतलब कि यहां तक आके उनका काम ना मतलब करें जो मतलब कर दोदादा जो जो कर रादावण चाहते हैं जो मतलब काम कामुट जो कम भी जो जो